नमस्कार दोस्तों, बिला स्टार्टअप में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो Companies Uttar Pradesh के अंदर इन्वेस्टमेंट करने जा रही हैं, वो अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग यूनिट्स कहां-कहां यानी कि किन क्षेत्रों में स्टैब्लिश करेंगी। ये आंकड़े मीडिया रिपोर्ट से उठाए गए हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने बिला स्टार्टअप को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और इसके बगल में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबाएं। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में उन विदेशी फर्म्स की बात की थी जो कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने वाली हैं, खास करके उत्तर प्रदेश में। आज की इस वीडियो में हम कुछ Companies की बात करेंगे जो उत्तर प्रदेश में इन्वेस्टमेंट करने वाली हैं तथा वो किस रीजन में अपना इन्वेस्टमेंट करेंगी, इस पूरे विषय पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, कोई भी कंपनी उस क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करती है जहां जल, सड़क, वायु, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था अच्छी हो। उत्तर प्रदेश में कई प्रमुख शहरों में एयरपोर्ट का निर्माण प्रस्तावित है एवं निर्माणाधीन है। राज्य में Delhi Meerut expressway, Yamuna expressway, Agra Lucknow expressway operational है। साथ ही Bundelkhand expressway, Purvanchal expressway, Gorakhpur link expressway, यह एक्सप्रेसवे निर्माणाधीन है। साथ ही यहाँ पर Prayagraj link expressway, Ganga expressway और कानपुर लखनऊ एक्सप्रेसवे प्रस्तावित है, जिनका पेपर वर्क अभी लास्ट स्टेज में है। जल्द ही इनके लैंड एक्विजिशन पे काम होने वाला है। इसके अलावा निवेश को आकर्षित करने के लिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अपने लेबर रिफॉर्म्स को भी अपडेट किया था। इसके अलावा अक्टूबर में उत्तर प्रदेश ने state business reform action plans की राज्यों की सूची में दूसरा स्थान प्राप्त किया। इसमें Nivesh Mitra single window online portal जो, जो कि उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया था, इसने अहम योगदान दिया, जिसमें अच्छे रिव्यू मिले हैं। 2020 में अप्रैल के समय में जब कोरोना वायरस पीक पे था इंडिया के अंदर अप्रैल 2020 में, तो ऐसी खबर आई थी 100 फार्म्स जो कि चाइना से एग्जिट कर रहे हैं वो उत्तर प्रदेश के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए उत्साहित हैं। इसमें Lockheed Martin, Adobe, Honeywell, Boston Scientific and Cisco system, UPS and FedEx delivery service provider करने वाली कंपनी शामिल थी। वेल, उत्तर प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कमीशन के आलोक टंडन ने कहा कि 10 countries including US, UK, Japan, China, Germany, South Korea, इन देशों के फार्म समेत टोटल पैंतालीस हजार करोड़ की इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश के अंदर प्रपोज की गई है। इसमें से फिलहाल इसमें कितनी टोटल कंपनियां हैं इनके आंकड़े नहीं आए हैं। इसमें एस्टिमेट किया गया है कि लगभग उत्तर प्रदेश में इतनी इन्वेस्टमेंट से एक लाख पैंतीस हजार तीन सौ बासठ लोगों को रोजगार मिलेगा, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा है। साथ ही इन्होंने ये कहा कि उत्तर प्रदेश में पिछले छह महीनों में 326 प्लॉट्स 426 एकर्स के क्षेत्र में अलॉट कर दिए गए हैं, जिसमें लगभग 6,700 करोड़ की इन्वेस्टमेंट मिली है, जिसमें कई Companies जो कि विभिन्न सेक्टर और एरिया में अपना सेटअप करेंगी। इसमें नेशनल और इंटरनेशनल Companies दोनों शामिल है। दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश सरकार ने पूर्वी उत्तर प्रदेश, बुंदेलखंड और उत्तर प्रदेश के अन्य बैकवर्ड रीजन्स में इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए न्यू इन्वेस्टमेंट पॉलिसी 2020 स्थापित की थी। इसी के तहत अंकुर उद्योग स्टील यूनिट गोरखपुर में स्थापित करेगा। साथ ही कई अन्य प्रकार के स्टील यूनिट्स उत्तर प्रदेश के अन्य बैकवर्ड रीजन में स्टैब्लिश होंगे।
इसको स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है। दूसरा, टाटा टेक्नोलॉजीज 20 एकड़ के क्षेत्र में लखनऊ में डिफेंस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का निर्माण करेगी। तीसरा, 750 करोड़ की investment Hiranandani group greater Noida region में डेटा सेंटर के क्षेत्र में करेगी। चौथा, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज 300 करोड़ की इन्वेस्टमेंट बाराबंकी डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में करेगी। ये integrated food processing plant Barabanki के अंदर सेटअप करेगी। पांचवा, 750 करोड़ की investment associated British food plex जो कि यूके बेस्ड फार्म है, ये बारगढ़ चित्रकूट में यीस्ट मैन्युफैक्चरिंग सेटअप करेगी। छठा, डिक्सन टेक्नोलॉजीज 200 करोड़ की इन्वेस्टमेंट नोएडा या ग्रेटर नोएडा रीजन में करेगी। सातवां, 300 करोड़ की इन्वेस्टमेंट फुटवेयर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी वुनविलेक्स जो कि जर्मनी बेस्ड फार्म है, ये ब्रांड लगभग अपना तीन प्रोजेक्ट्स उत्तर प्रदेश के अंदर चलाएगी। पहला, ये एक फैक्ट्री नियर जेवर सेटअप करेगी। दूसरा, एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कोसी कोटवार मथुरा में सेटअप करेगी। तीसरा, ये दो शू मेकिंग यूनिट्स आगरा के अंदर सेटअप करेगी। आठवां, 953 करोड़ की इन्वेस्टमेंट से metalise film production plant Surya global flexi film PVT limited Yamuna expressway area में स्टैब्लिश करेगी। नौवां, 200 करोड़ की investment US based software development company Mac software Noida में सेटअप करेगी। दसवां, 746 करोड़ की investment grain infrastructure equipment manufacture करने वाली कंपनी इकग्राता, ये कंपनी कनाडा की है, ये लखनऊ में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप करेगी। ग्यारह, सात सौ पचास करोड़ की investment electric vehicle manufacturing company जो कि साउथ कोरिया की है, एडिसन मोटर्स, ये अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लखनऊ या नियर आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे उन्नाव में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप करेगी। बारहवां, दो हजार करोड़ की investment wiring harness and component manufacturing करने वाली जापानीज फार्म जिसका नाम याजाकी है, ये उत्तर प्रदेश में इन्वेस्टमेंट करेगी। अभी इस फार्म ने यह तय नहीं किया है कि ये किस क्षेत्र में अपना इन्वेस्टमेंट करेगी। तेरहवां, आठ सौ चौदह करोड़ की इन्वेस्टमेंट पेप्सिको उत्तर प्रदेश में करेगी। ये potato chips production processing unit Kosi industrial area Mathura district में स्टैब्लिश करेगी और उसे टारगेट सेट किया है कि अपना प्रोडक्शन 2021 के मिडल में शुरू कर देगी। इसके अलावा यूपीएसआईडीए ने 35 एकर्स का प्लॉट भी अलॉट कर दिया है। इसके अलावा अमूल समेत कई कंपनीज अभी इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग उत्तर प्रदेश के अंदर कर रहे हैं, जिसमें अमूल ने क्लियर कर दिया है, बट अभी ये तय नहीं किया है कि इन्वेस्टमेंट वो कहाँ करेगी और बहुत सारी कंपनियों की इन्वेस्टमेंट अभी प्रपोज्ड है। वेल, गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश के हर रीजन में आए, जहां जहां एक्सप्रेसवे का निर्माण हो गया है उन क्षेत्रों में इन्वेस्टमेंट ज्यादा आ रही है और जहां अभी नहीं हुआ है वहां फिर भी कोशिश की जा रही है। स्टेट गवर्नमेंट ने लगभग बाईस हजार एकर्स लैंड इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए एक्सप्रेसवे के किनारे हाई पोटेंशियल लोकेशंस में आइडेंटिफाई किए हैं। इसमें फिरोजाबाद, आगरा, उन्नाव, चित्रकूट, मैनपुरी, बाराबंकी इन डिस्ट्रिक्ट्स की भूमि शामिल है। इसमें तीन वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट हैं, दो सेंट्रल उत्तर प्रदेश के हैं और एक बुंदेलखंड का डिस्ट्रिक्ट है। दोस्तों, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के निर्माण से गोरखपुर, आजमगढ़ समेत पूर्वी उत्तर प्रदेश में कई कंपनीज आएंगी। फिलहाल दोस्तों अभी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का निर्माण पूरा नहीं हुआ है और हम यही उम्मीद लगा रहे हैं कि जल्द ही इसका कार्य पूरा हो और बहुत सारी कंपनीज या फार्म पूर्वांचल की ओर भी जाएं। इसी के साथ दोस्तों defence and aerospace companies Jhansi, Aligarh, Lucknow, Kanpur और चित्रकूट में जल्द ही अपना सेटअप करेंगी। इस पर दोस्तों एक सेपरेट वीडियो आएगी क्योंकि बहुत सारी कंपनीज ने एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग गवर्नमेंट के साथ हस्ताक्षर किए हैं, इस पर पूरा चर्चा करेंगे। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।